किसी ने मुझसे पूछा कि motivational स्टोरी पढ़ने से क्या होता है। मैंने जवाब दिया, motivational स्टोरी पढ़ने से हमें दूसरों की गलतियों का पता चलता है, ताकि हम गलती ना करें। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा motivational स्टोरियों को पढ़िए दोस्तों। तो फ्रेंड्स, इसी तरह आज की जो स्टोरी है वो है हार गया लेकिन खुद से जीत गया। दोस्तों नमस्कार, आपका फिर से स्वागत है एक ऐसी ही नई motivational स्टोरी के साथ दोस्तों, जिसे मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जिसे सुनने के बाद आपके अंदर पहले जैसी ऊर्जा आ जाएगी। पहले पहले जैसी जैसी ऊर्जा नहीं रहेगी। तो चलिए बिना समय गवाए हम अपनी motivational स्टोरी को शुरू करते हैं। हरीश नाम का एक लड़का था, उसको दौड़ने का बहुत ही शौक था। वो कई मैराथन में हिस्सा ले चुका था, परंतु किसी भी रेस को वो पूरा नहीं करता था। लेकिन उसने मन में ठान लिया, चाहे कुछ भी हो जाए वो रेस को ज़रूर पूरा करेगा। रेस शुरू ही हरीश ने दौड़ना शुरू किया और धीरे धीरे सारे धावक आगे निकल रहे थे, मगर अब हरीश थक चुका था। वो वो रुक गया। उसने फिर खुद से बोला कि अगर मैं दौड़ नहीं सकता हूँ तो कम से कम चल तो सकता हूँ। उसने ऐसा ही किया। वो धीरे धीरे चलने लगा, मगर आगे बढ़ रहा था। वो बहुत ज़्यादा थक गया था और नीचे गिर पड़ा। उसने खुद को बोला कि वो कैसे भी करके आज दौड़ को पूरी करेगा, कैसे भी करके उस रेस को कंप्लीट करेगा। उसने अपने मन के अंदर वो जीत ठान ली कि उसको आज इस रेस को कंप्लीट करना ही करना है। उसकी जीत, उसकी वो जो जीत थी, उस, उसने वापस वो गिरा हुआ इंसान, जो गिरा हुआ हरीश था, वापस लड़खड़ाते हुए खड़ा हुआ और आगे बढ़ने लगा। अंततः वो रेस पूरी कर गया। माना कि वो रेस हार चुका था, लेकिन आज उसका विश्वास चरम पर था, क्योंकि आज से पहले रेस को उसने कभी पूरा नहीं किया था। वो ज़मीन पर पड़ा हुआ था क्योंकि उसकी मांसपेशियाँ में बहुत खिंचाव आ चुका था, लेकिन आज वो बहुत खुश था क्योंकि वो हार कर भी जीत गया था दोस्तों। तो दोस्तों, इससे हमें क्या सीख मिलती है, इस स्टोरी से हमें क्या सीखने को मिलता है दोस्तों? हम भी इस तरह की कई गलतियां करते हैं, तो हमारी लाइफ में भी कभी अगर कोई परेशानी होती है तो उस काम को हम करने से उसको छोड़ देते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हो तो रोज़ दस आवर स्टडी करते रहो और किसी दिन कोई परेशानी की वजह आपकी पढ़ाई पढ़ाई नहीं कर पाते हो, और भले ही अगर पाँच आवर्स मिले, लेकिन पढ़ना ज़रूर चाहिए दोस्तों। हरीश की कहानी से हमें यही सीखने को मिलता है कि अगर हम लगातार आगे बढ़ते रहें तो एक ना एक दिन हम हार कर भी जीत जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों, अगर स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पर नए हो दोस्तों तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं इसी तरह एक नेक्स्ट अच्छी सी motivational स्टोरी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।